वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए और स्कोर अपना तुरंत कमेंट करके बताइए कितने सही हो रहे हैं, कितने गलत हो रहे हैं, जल्दी से कमेंट करके बताइए।
फ्रेंड, स्वागत है आपका ग्राम विकास अधिकारी की इस हमारी क्विज सीरीज में, जिसमें टॉप 30 एमसीक्यू को हम कवर करते हैं। जनरल नॉलेज का ये आपका सेक्शन है, ठीक है। सो यहाँ पर जो क्विज आप परफॉर्म करेंगे उसका कमेंट सेक्शन में अपना स्कोर जरूर मेंशन करिएगा कितना आपका स्कोर आया है, ठीक है। और आपको ये क्विज कैसी लगी ये भी बताइएगा, और अगर पसंद आए तो बिना लाइक करे और बिना चैनल को सब्सक्राइब करे बिल्कुल मत जाइएगा। सो आइए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। देखिए थर्टी क्वेश्चंस रहेंगे, तो उसमें पहला क्वेश्चन जो है आपका वो है यहाँ पर नारे, कौन किसने कौन सा नारा दिया उसके बारे में है। तो who lives if India dies, ये जो कथन है, ये जो नारा है, ये किसने कहा था? यूसुफ मेहर अली ने, जवाहरलाल नेहरू ने, भगत सिंह ने या फिर मोहम्मद इकबाल ने। तो देखिए यहाँ पर जो इसका सही आंसर आएगा वो क्या आएगा आपका, जवाहरलाल नेहरू। जवाहरलाल नेहरू ने ये जो नारा है वो दिया था कि who lives if India dies, ठीक है। तो ये किसने कहा है? जवाहरलाल नेहरू ने। अगर आप बात करें यूसुफ मेहर अली की, तो इन्होंने कहा करो या मरो या फिर भारत छोड़ो, ठीक है। तो ये दो नारे जो हैं किसकी तरफ से आए? यूसुफ मेहर अली। वहीं भगत सिंह आप सब लोग जानते हैं, इंकलाब जिंदाबाद, ये इनकी तरफ से ये नारा आया है। वहीं वही बात करें मोहम्मद इकबाल की, तो इन्होंने सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, ठीक है। तो इस तरीके से इन सब के बारे में आपको पता चल गया, जरूर याद रखिएगा, एक ना एक यहां से आपको क्वेश्चन देखने को मिल सकता है आपके एग्जाम में। इसके बाद अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, आपको सुमेलित जो नहीं है वो चूज करना है। अगर हम बात करें ओणम की, तो ओणम कहाँ पर होता है, बिहू कहाँ पर होता है, पोंगल कहाँ पर और लोसांग, ये जो त्यौहार है ये कहाँ पर मनाए जाते हैं। तो इसमें सिर्फ एक त्यौहार है जो कि सही तरीके से मैच नहीं है, वो वो है आपका लोसांग। लोसांग जो यहाँ पर मिजोरम दिया हुआ है ये गलत है, इसकी जगह होना क्या चाहिए था आपका सिक्किम, ठीक है। तो सिक्किम यहाँ पर इसका सही आंसर होगा, ना कि मिजोरम। इसके अलावा ओणम केरला में होता है, बिहू असम में, और पोंगल की अगर हम बात करें, ये पोंगल है, ठीक है, तो ये कहाँ पर है आपका तमिलनाडु में। याद रखिएगा, ये आपको अक्सर एग्जाम में देखने को मिलेंगे ऐसे क्वेश्चन। इसके बाद अगले क्वेश्चन, यानी कि हम बात कर रहे हैं थर्ड नंबर के क्वेश्चन की, जिसमें 1931 में आईएनसी यानी कि इंडियन नेशनल कांग्रेस की जो कराची अधिवेशन हुआ था उसकी अध्यक्षता किसने करी थी? सरदार पटेल ने, पंडित नेहरू ने, सुचेता कृपलानी या फिर मौलाना आजाद। तो देखिए यहां पर इसका सही आंसर क्या होगा? सरदार वल्लभ भाई पटेल, यानी कि पहला वाला जो है वो यहां पर सही होगा। इन्होंने कराची अधिवेशन 1931 का जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का था इसकी अध्यक्षता की थी। इसके बाद अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर चार। यहां पर सुमेलित कौन सा नहीं है वो चूज करना है। एक तरफ आपको संगठन यानी कि ऑर्गेनाइजेशन दे रखा है और दूसरी तरफ वहां पर दिया है फाउंडर, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करें यहां पर आत्मीय सभा की, तो आत्मीय सभा राजा राममोहन राय एकदम करेक्ट है। दूसरा आपका यंग बंगाल, ये भी एकदम सही है, हेनरी डेरोजियो, इन्होंने इसको स्थापित किया था।
इसके बाद अगला जो आपका दे रखा है यहाँ पर आदि ब्रह्म समाज, ये यहाँ पर गलत है क्योंकि यहाँ पर इसका आंसर क्या होना चाहिए ये आप जरूर याद रखिएगा, देवेंद्र नाथ टैगोर, ठीक है, ना कि सुरेंद्र नाथ बनर्जी। तो हमें कौन सा चूज करना था जो कि सुमेलित नहीं है, नॉट करेक्टली मैच्ड। तो सही आंसर क्या होगा आपका थर्ड वाला, यानी कि आदि ब्रह्मो समाज, इसका जिसकी जो स्थापना थी वो देवेंद्र नाथ टैगोर ने की थी, ठीक है। वहीं अगर आप बात करें सुरेंद्र नाथ बनर्जी की, तो इन्होंने भी एक ऑर्गेनाइजेशन को स्थापित किया था, वो थी आपकी इंडियन association, जरूर याद रखिएगा। अभिनव भारत की बात करें तो बी डी सावरकर एकदम सही है, ठीक है। अब ये तो काफी हाईलाइटेड रहते हैं सावरकर जी, आपको पता ही है। अच्छा, आपको अगर ये वाला वीडियो पसंद आ रहा हो तो अब कम से कम अपने चार पांच जो आपके फ्रेंड्स हैं उस सर्कल में जरूर हमारे चैनल को प्रमोट करिए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा साथी यहाँ पर जुड़ पाए और मेरी बात सब लोग सुन पाए। आपकी जो तैयारी है वीडीओ के एग्जाम की, लेखपाल के एग्जाम की, या फिर यूपी ट्रिपल एस सी कोई भी एग्जाम हो, तो उस सब में आपको बहुत ज़्यादा मदद हो पाए, ठीक है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, जो कि आपका डलहौजी के बारे में। डलहौजी की जो हड़पगत नीति थी, ठीक है, अब ये जो हड़पगत नीति थी इसके तहत कौन सा राज्य था जो सबसे आखिरी में ब्रिटिश साम्राज्य में मिलाया गया? क्या ये नागपुर था, बगाट था, उदयपुर था, या फिर ये करौली था? तो देखिए इसका आंसर क्या आएगा आपका, करौली। ये 1855 में इसको मिलाया गया था, ठीक है, 1855 में। तो सही आंसर क्या होगा आपका, करौली। अगर हम बात करें बघाट की तो 1850 में इसको मिलाया गया था। उदयपुर की बात करें तो अठारह वहीं नागपुर की बात करें तो अठारह ठीक है। इसके बाद हम मूव करते हैं अगले क्वेश्चन पर, जो कि है आपका औरंगजेब को और दारा शिकोह के ऊपर। इनके बीच में जो उत्तराधिकार को लेकर युद्ध हुआ था, जिसको धर्मत का युद्ध भी बोलते हैं, तो ये कौन से ईयर में हुआ था? 1657, 1658, 1659 या फिर 1656? तो इसका जो सही आंसर होगा वो क्या होगा आपका 1658, ठीक है। 1658 में ये युद्ध हुआ था औरंगजेब और दारा शिकोह के बीच में, जरूर याद रखिएगा 1658, यानी कि सेकंड वन जो है वो यहां पर करेक्ट होगा। इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करें, यहां पर बात करी गई है नटराज मंदिर जो है वो कौन सी जगह पर है, चिदम्बरम, तिरुपति, तंजावुर या फिर नासिक? तो सही आंसर क्या होगा, पहला वाला, यानी कि चिदम्बरम, जो कि कहां पर है आपका तमिलनाडु में। तिरुपति की बात करें तो यहां पर जो है आपका कौन सा है, वेंकटेश्वर मंदिर। तंजावुर की अगर आप बात करेंगे तो यहां पर है बृहदेश्वर मंदिर, और वहीं आप नासिक की बात करें तो यहां पर कौन सा है, त्र्यंबकेश्वर मंदिर। तो ये मंदिर की लोकेशन जरूर याद रखिएगा, एग्जाम में ऐसे ही आपको देखने को मिलेगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन यहां पर है, निम्न में से किस देश के संविधान से निर्वाचित राष्ट्रपति और उस पर जो महाभियोग है इसके लगाने के प्रावधान लिया गया है? ये अमेरिका है, रशिया है, जापान है या फिर कनाडा है? तो सही आंसर क्या होगा इसका, अमेरिका। अच्छा, अमेरिका की बात चलिए तो अमेरिका से आप ये भी चीज याद रखिएगा कि फंडामेंटल राइट्स जो है यानी कि मौलिक अधिकार, ये भी हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कहां से लिए गए हैं, अमेरिका के कॉन्स्टिट्यूशन से। रशिया की अगर आप बात करेंगे तो यहां से लिया गया है मौलिक कर्तव्य यानी कि फंडामेंटल ड्यूटीज। जापान की बात करेंगे तो विधि द्वारा स्थापित जो प्रक्रिया है ये जापान से ली गई है। वहीं कनाडा जो है वो रेजिडुअल पावर्स जो सेंटर के पास रहेंगी उसके बारे में प्रावधान कहां से लिए है, कनाडा से, यानी कि जो अवशिष्ट शक्तियां हैं ये केंद्र के पास रहेंगी, ये कनाडा से लिया है। तो यहां पर जो हमारा आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, अमेरिका।
इस इसके बाद आज का अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय से किसी मामले पर सलाह ले सकता है? तो सही आंसर यहाँ पर क्या होगा? आर्टिकल 143 यानी कि आर्टिकल 143 जो है यहाँ पर सही होगा। इसके बाद आगे चलें, अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक का कार्यकाल कितना होता है? छह वर्ष से पैंसठ वर्ष की आयु, ये वाला यहाँ पर सही होगा, मतलब छह साल उसका टेन्योर रहेगा, या फिर उसकी 65 ईयर की अगर आयु हो जाएगी तो उसके बाद उसको रिटायर कर दिया जाएगा। तो ये जो यहाँ पर थर्ड वाला है ये एकदम करेक्ट होगा। अच्छा, कुछ लोगों ने, कुछ आपके साथियों ने मेरे से कमेंट सेक्शन में ये बोला है कि सर आप थोड़ा सा डिस्क्रिप्टिव पढ़ाइए। तो देखिए यहाँ पर मैं आपको क्लियरली कह रहा हूँ, ये आपकी कोई सीरीज है, यहाँ पर आपने आपको टेस्ट करने के लिए प्रेजेंट हुए हैं, ठीक है। बाकी आपको क्वेश्चन एकदम क्वालिटी वाइज मिलेंगे, ऐसे क्वेश्चन मिलेंगे जिसमें से आपके एग्जाम में क्वेश्चन आए। तो आपको अगर डिस्क्रिप्टिव देखना है तो आप तुरंत study for civil services को वहां पर सब्सक्राइब करिए, पापा वीडियोस देखिए, और जो डेली हमारे करंट अफेयर्स के वीडियोस आते हैं या फिर सब्जेक्ट वाइज जो वीडियोस पढ़े हैं तुरंत जाकर उनको देखिए और ज्यादा से ज्यादा इस चैनल को प्रमोट करिए। और यहां पर आके आप अपने आप को टेस्ट करिए, मतलब वहां से आप अपनी पूरा डिस्क्रिप्टिव पढ़ाई कर सकते हैं और यहां पर अपने आप को टेस्ट कर सकते हैं। तो ये एक तरीका रहेगा आपका, ठीक है। इसके बाद अब जो है अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, जो कि है यहां पर आपको बताना है कि कौन सा सुमेलित नहीं है, ठीक है। अब इसमें पहाड़ी दर्रे दे रखे हैं और राज्य दे रखे हैं। इसमें आपका बनिहाल है, भोरघाट है, मुलिंगला है और जेपेला है, तो जलेपा है। तो इसमें आपको बताना है कि कौन सा है जो कि सही यहां पर मैच नहीं है। तो देखिए अगर हम बात करें भोरघाट की, तो भोरघाट केरला में नहीं है, ये कहां पर है? महाराष्ट्र में। तो सेकंड वाला यहां पर आपका सही होगा। बनिहाल जम्मू कश्मीर में सबको पता है, मुलिंगला उत्तराखंड में है, I think आपको पता होगा, माना भी वहीं पर ही है, ठीक है। इसके अलावा जलेपा अगर बात करें तो ये सिक्किम में है, तो ये वाली बात भी सही है। तो इस तरीके से इस वाले क्वेश्चन का जो आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? भोरघाट। इसके बाद आज के अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। यहां पर बात करी गई है निम्न में से कौन जो है वो अंडमान और निकोबार को अलग करता है, ठीक है, मतलब अंडमान से निकोबार को अलग करता है। तो ये कौन सा है? टेन डिग्री है, नाइन डिग्री है, एट डिग्री है या फिर सिक्स डिग्री है। तो दस डिग्री चैनल है, जरूर याद रखिएगा। One of the most important question और फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन है, तो जरूर इसको याद रखिए। अगला क्वेश्चन, हैदराबाद की यहां पर हम बात करें तो ये नगर निगम नहीं है, सॉरी ये नगर है सिर्फ, ठीक है। तो हैदराबाद नगर जो है वो किस नदी के किनारे पर बसा हुआ है? मूसी है, स्वर्णरेखा है, तुंगभद्रा है या फिर गोदावरी है? तो सही आंसर क्या होगा? मूसी। कमेंट सेक्शन में आप लोग मुझे बताएंगे कि सुवर्णरेखा, तुंगभद्रा और गोदावरी इनके किनारे कौन से नगर बसे हुए हैं। कमेंट सेक्शन में आपके आंसर्स का मैं इंतजार करूंगा, ठीक है। और अगला जो वीडियो आएगा उसमें मैं आप लोगों के आंसर्स जो भी प्रेजेंट यहां पर करेगा अपने आंसर्स, तो उसका नाम भी यहां पर अनाउंस करूंगा स्टार्टिंग में ही, जब वीडियो का स्टार्टिंग होगा तभी वहां पर आप लोगों के नाम भी अनाउंस किए जाएंगे। इसके बाद अगला क्वेश्चन यहां पर है, केरल की झील कौन सी नहीं है, ठीक है। तो इसमें वेम्बनाड है, पेरियार है, कोलेरू है और अष्टमुडी है। तो सही आंसर क्या होगा? थर्ड वन, यानी कि कोलेरू। अब ये जो कोलेरू है ये एग्जैक्टली है कहां पर, अगर ये आपका केरला में नहीं है तो देखिए ये कहां पर है आपकी आंध्र प्रदेश में। जरूर इसको याद रखिएगा, ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बाकी केरला की तीनों वो झील जो है वो आपको याद रखनी है, इसमें वेम्बनाड है, पेरियार है और अष्टमुडी है। इसके बाद आज का अगला क्वेश्चन है आपका पंद्रहवें नंबर का, फिफ्टी परसेंट ये वाला आपका क्विज जो है वही खत्म हुआ है।
इसमें बात करी गई है कि अम्लीय मृदा यानी कि जो एसिडिक सॉइल होती है उसको कृषि योग्य बनाने के लिए किसका यूज किया जाता है? पोटेशियम पाउडर है, चूना है, फास्फोरस है, या इनमें से कोई नहीं? तो एकदम सही आप सोच रहे हैं अगर आप चूना सोच रहे हैं तो, ठीक है, लाइम यहां पर सही आंसर होगा। इसके बाद आज का अगला क्वेश्चन है, ज्वालामुखी ऐसा कौन सा है जो इटली में नहीं है? माउंट एटना, विसुवियस, पेरिकुटिन या फिर माउंट वल्चर। तो यहां पर देखिए सही आंसर क्या होगा आपका? पेरिकुटिन। क्यों यहां पर नहीं है? क्योंकि भैया ये आपका इटली में ना होकर कहां पर है? मेक्सिको में, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, माउंट एटना, विसुवियस और माउंट वल्चर ये कहां पर है आपके? ये तीनों के तीनों आपके कहां पर हैं? इटली में है, ठीक है। और पेरिकुटिन कहां पर है? मेक्सिको में, याद रखिएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन, निम्न में से किस पंचवर्षीय योजना का मूलभूत उद्देश्य जो है वो गरीबी उन्मूलन, ठीक है, गरीबी उन्मूलन और जो आपका आत्मनिर्भरता है यानी कि सेल्फ रिलायंस है, ये रहा था। कौन सी वो थी? पांचवी थी, पहली थी, नौवीं थी या फिर ग्यारहवीं थी? तो इसका जो सही आंसर आएगा वो क्या आएगा आपका? वो है आपका पांचवी, ठीक है। फिफ्थ नंबर की जो आपका फाइव ईयर प्लान था वो यहां पर सही आंसर होगा। पहली की अगर हम बात करें कि पहली के बारे में क्या क्वेश्चन आ सकता है, तो पहली के बारे में पूछा जाता है कि कौन से मॉडल का बेस थी, तो वो था आपका हेरोड डोमर। हेरोड डोमर पर बेस्ड थी आपकी पहली वाली, ठीक है। वहीं अगर नौवीं की बात करें तो उसका जो सब्जेक्ट था वो क्या था? न्यायपूर्ण वितरण एवं समानता के साथ विकास, ठीक है। तो ये थी नौवीं वाले का जो मेन थीम था जिसके ऊपर पूरी वो फाइव ईयर प्लान बनाया गया था। वहीं ग्यारहवीं की बात करें तो वहां पर बात करी गई थी इंक्लूसिव डेवलपमेंट की, यानी कि समावेशी विकास, ठीक है। तो यहां पर जो आपको याद रखना है गरीबी उन्मूलन और आत्मनिर्भरता यानी कि सेल्फ रिलायंस, तो इसके लिए कौन सी आपकी पंचवर्षीय योजना है? पांचवी, ठीक है। इसके बाद आज का अगला क्वेश्चन है आपका अरुंधति भट्टाचार्य की अगर हम बात करें तो ये कौन से बैंक की पहली महिला चेयरपर्सन बनी थी, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर है आपका SBI. And I don't don't think कि आप लोगों में किसी को ऐसा ना पता हो इनके बारे में, बहुत इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी रही है ये, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, भारत में ट्रेजरी बिल पहली बार कब जारी किए गए, ठीक है। ट्रेजरी बिल हिंदुस्तान में पहली बार कब जारी किए गए? 1950, 1917, 1916, 1919। तो सही आंसर सेकंड वन, यानी कि 1917 में पहली बार भारत में ट्रेजरी बिल को जारी किया गया था। इसके बाद आज का बीसवां क्वेश्चन, कैस्कोग्राफ की हम बात कर रहे हैं तो इसका यूज क्या मापने के लिए किया जाता है, किसको मेजर करने के लिए कैस्कोग्राफ का यूज किया जाता है? पौधों में वृद्धि मापने के लिए, समुद्र की गहराई, प्रकाश की तीव्रता या फिर वर्षा मापने के लिए। तो सही आंसर क्या होगा आपका? पौधों में जो वृद्धि होती है उसको मेजर करने के लिए कैस्कोग्राफ का यूज किया जाता है। समुद्र की गहराई की बात करेंगे तो फैदोमीटर, वहीं अगर वर्षा मापक यंत्र की बात करें तो इसको क्या बोलते हैं? यूडोमीटर, ठीक है। क्या बोलते हैं आपका? यूडोमीटर, याद रखिएगा। इसके अलावा अगर हम बात करें प्रकाश की तीव्रता की, वो क्या है आपका? लक्स मीटर, ठीक है। तो इस तरीके से ये सारे ही आपको याद रखने हैं, वेरी इंपॉर्टेंट। इसके बाद अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे, जो कि आपका 21 नंबर का क्वेश्चन, जिसमें बात करी गई है कि कांच में निम्न में से किस रंग के प्रकाश का वेग जो होता है वो सबसे ज्यादा होता है। क्या ये लाल रंग है, क्या ये बैगनी है, क्या ये काला है या फिर ये पीला है, ठीक है। तो यहां पर किसकी बात करी गई, सबसे अधिक जो वेग होता है वो किसका होता है, तो बिल्कुल सही अगर आप सोच रहे हैं लाल रंग के बारे में तो एकदम सही सोच रहे हैं, ठीक है। और सबसे कम की बात करें तो वो कौन सा है, बैगनी कलर।
इसके बाद अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22 जिसमें बात करी गई है, आप ट्रकों की बात करें या अगर आप कार में बैठे तो आपने जो पीछे की वस्तु देखनी है तो उसके लिए कौन सा दर्पण, कौन सा मिरर उसमें यूज किया जाता है? कॉनकेव मिरर है, कॉन्वेक्स मिरर है, प्लेन मिरर है या फिर नन ऑफ दीज. तो यहाँ पर यह गलत लिखा हुआ है, नॉर्थ नहीं है, दिस इज कॉन्वेक्स, ठीक है। सो यहाँ पर उत्तल दर्पण, अवतल दर्पण, समतल दर्पण या फिर इनमें से कोई नहीं। तो सही आंसर क्या होगा आपका? पहला वाला उत्तल दर्पण यानी कि कॉन्वेक्स लेंस, ठीक है। कॉन्वेक्स लेंसेज का, सॉरी कॉन्वेक्स लेंस कह रहा हूं, कॉन्वेक्स मिरर, कॉन्वेक्स मिरर का यूज किया जाता है किसमें? अच्छा, ये कमेंट सेक्शन में आप लोग बताइए कि लेंस और मिरर में डिफरेंस क्या है, ठीक है। काफी कैंडिडेट्स होते हैं, काफी स्टूडेंट्स होते हैं, इनको ये कंफ्यूजन रहता है कि एग्जैक्टली इसमें डिफरेंस क्या है, तो ये आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि दूध का जो पीएच वैल्यू है ये एग्जैक्टली कितना होता है? जो रेंज है दूध के पीएच वैल्यू की ये क्या होती है? 6.1, 6.3, 6.2, 6.21 या फिर 6.5, 6.7 या फिर 6.6, 6.9। तो सही आंसर सी वाला होगा यानी कि थर्ड वाला 6.5 से 6.7 ये जो रेंज है ये दूध के पीएच वैल्यू की होती है। इसके बाद आज का चौबीसवां क्वेश्चन है, झूलता मीनार ये कौन से शहर में स्थित है? ठीक है, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है झूलता मीनार के बारे में कि कौन से आपके शहर में है, हैदराबाद, लखनऊ, अहमदाबाद या फिर सूरत। तो देखिए इसका सही आंसर क्या होगा आपका? अहमदाबाद, ठीक है। तो अहमदाबाद में है आपका झूलता मीनार। वहीं अगर आप बात करें हैदराबाद की तो चार मीनार की बात करें या मक्का मस्जिद की बात करें, दोनों कहां पर है? हैदराबाद में। लखनऊ तो खैर आपको सबको पता होगा, बड़ा इमामबाड़ा, छोटा इमामबाड़ा दोनों कहां पर है? लखनऊ में है। वहीं सूरत की बात करें तो सूरत फेमस है अपने डायमंड कटिंग और उसकी पॉलिशिंग के लिए। तो इस तरीके से इन चारों शहरों के बारे में आपको पता होना चाहिए, ठीक है, इंपॉर्टेंट है ये और एग्जाम में पूछे जाने की संभावना भी है। इसके बाद अगला यहां पर आता है अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस यानी कि इंटरनेशनल लिटरेसी डे, ये कब मनाया जाता है? 7 सितंबर, 8 सितंबर, 9 जनवरी, 10 सितंबर, ठीक है। तो सही आंसर सेकंड वाला होगा यानी कि 8 सितंबर जो है वो यहां पर सही होगा। 8 सितंबर को क्या होता है? इंटरनेशनल लिटरेसी डे। इसके बाद आज के 26वें क्वेश्चन की बात करते हैं। यहां पर बात हो रही है न्याय पंचायत जो होती है वो सिविल मामलों में कितने रुपए तक के दावों की सुनवाई कर सकती हैं? 1000 रुपए, 500 रुपए, चार सौ रुपए या फिर पांच हजार रुपए। तो सही आंसर क्या होगा आपका? पांच सौ रुपए, ठीक है। पांच सौ रुपए तक के मामले होंगे जिसकी सुनवाई कौन कर सकती हैं? जो आपकी न्याय पंचायतें हैं, जो सिविल मामले हैं उनके बारे में बात हो रही है। इसके बाद आज का अगला क्वेश्चन ट्वेंटी सेवेंथ, जिसमें बात करी गई है क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा जिला कौन सा है? लखीमपुर खीरी है, हरदोई है, सोनभद्र है या फिर सीतापुर। तो यहां पर सही आंसर क्या होगा इसका? लखीमपुर खीरी, ठीक है। लखीमपुर खीरी जो है वो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला है उत्तर प्रदेश का। इसके बाद आज का अगला क्वेश्चन है, फेसबुक का मुख्यालय कहाँ है? ठीक है, न्यूयॉर्क में है, सैन फ्रांसिस्को में है, कैलिफोर्निया में है या फिर ये लंदन में है। तो सही आंसर क्या होगा आपका? कैलिफोर्निया। कैलिफोर्निया में क्या है? फेसबुक का मुख्यालय यानी कि हेडक्वार्टर ऑफ द फेसबुक. इसके बाद आज का उनतीसवां क्वेश्चन, अगर हम बात करें कंप्यूटर वाले एरिया की तो वहाँ पे डी रैम में ए का जो मतलब है वो क्या होता है? अकाउंट है, अमाउंट है, एक्सेस है या फिर आपका अचीव है। तो सही आंसर इसका क्या होगा आपका? अब अगर आप डी रैम की बात करें तो इसको क्या बोलते हैं? डायनामिक रैंडम एक्सेस मेमोरी। तो दैट मींस कि यहाँ पर एक्सेस की बात हुई है थर्ड वाले की, ठीक है। तो सही आंसर क्या होगा? थर्ड वाला। इसके बाद आज का आखिरी क्वेश्चन है यहाँ पर कि चाइना मैन, ये जो शब्द है ये कौन से खेल से संबंधित है? इसका आंसर बताऊँ इससे पहले एक चीज आप लोगों को जरूर समझना है कि अगर आपको ये वाला वीडियो पसंद आए और यहाँ तक आप आए हैं तो कम से कम अपने चार से पांच जो आपके साथी हैं उसमें जरूर इसको सर्कुलेट करिए और तुरंत टेलीग्राम ग्रुप को जरूर ज्वाइन करिए। अगर फेसबुक से नोटिफिकेशन नहीं मिलेगा तो टेलीग्राम से आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी कि वीडियो जो है वो अपलोड हो चुका है, तुरंत जाकर आपको उसको देखना है, ये क्विज लगानी है और अपने आप को टेस्ट करना है, ठीक है। इसके अलावा स्टडी फॉर सिविल सर्विस को तुरंत ज्वाइन करिए। अगर आपने नहीं करा है दैट मीन्स कि आपकी तैयारी अभी अधूरी है। आप अपने एंड से कितना भी कर लेंगे, लेकिन यहाँ पर जो हमारी पूरी टीम बैठी हुई है ये चीज़ों को पूरा रेक्टिफाई करती है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से पूरा कोर्स बनाती है, उसके बाद यहाँ पर वीडियोस प्रेजेंट होते हैं, ऐसे ही नहीं कोई वीडियो आता है। तो यहाँ पर आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प हो जाएगी, आपका बहुत ज़्यादा टाइम सेव हो जाएगा, तो ज़रूर ज्वाइन करिए। यूपी पीसीएस के लिए तैयारी कर रहे हो, बीपीएससी के लिए, उत्तराखंड पीसीएस के लिए, किसी भी ग्रुप सी की तैयारी कर रहे हो, ग्रुप सी के एग्जाम की, चाहे वो उत्तर प्रदेश का हो, बिहार का हो, उत्तराखंड का हो, हरियाणा कहीं का हो, ठीक है, जितना हिंदी बेल्ट वाला एरिया है उस सब के लिए फोकस करता है स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज, तो तुरंत उसको ज्वाइन करिए। अब यहां पर हम बात करते हैं चाइना मैन की। अब ये जो चाइना मैन जो शब्द है ये कौन से खेल से रिलेटेड है, तो आई थिंक कि आप लोगों को पता होना चाहिए, क्रिकेट जो है वो यहाँ पर सही आंसर होगा। और इसके साथ ही इस वाले वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। और अगर आपको पसंद आया है तो मुझे यहाँ पर लाइक की संख्या ज़्यादा दिखनी चाहिए, और बाकी तो खैर आपका अपना मन है, ठीक है। सो नेक्स्ट वीडियो में आप लोग जरूर प्रेजेंट रहिएगा उसमें भी, और अपने आप को जरूर वहां पर टेस्ट करिएगा और आंसर जरूर दीजिएगा जितने ही मैंने क्वेश्चन पूछे हैं इस पूरे वीडियो में, ठीक है। सो टिल देन पढ़ते रहिए, तैयारी करते रहिए। Bye bye.